नमस्कार दोस्तों, all India gold price YouTube channel में आपका स्वागत है। सोने चांदी के ताज़ा रेट सबसे पहले पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस वीडियो में हम जानेंगे सोने की कीमतें आने वाले दिनों में क्या रहेगी। अगर बात करें बाजार जानकारों की राय की तो आपको सोने में निवेश कब तक करना चाहिए, सोने की खरीदारी आपको कब तक करनी चाहिए, पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है। तो आने वाले पाँच से सात दिनों के बीच सोने की कीमतें में क्या गिरावट आ सकती है। बात करें अगर फिलहाल के रेट की तो अभी थम गई सोने की कीमतें सतासी सौ रुपये तक अपने ऑल टाइम हाई से सस्ता हुआ सोना। आने वाले दिनों में सोने की कीमतों को लेकर बाजार जानकारों की राय। जी हाँ, बात करें अगर सोने की कीमतें तो फिलहाल आपको बाईस कैरेट सोना चौवालीस हज़ार रुपये से सैंतालीस हज़ार रुपये प्रति दस ग्राम में और चौबीस कैरेट सोना सैंतालीस से अड़तालीस हज़ार रुपये प्रति दस ग्राम की रेंज में मिल रहा है। पिछले कुछ दिनों से लगातार सोने की कीमतों में गिरावट आई थी, लेकिन अभी पिछले तीन दिनों से सोने की कीमतों में फिर से बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जिसके बाद ग्राहक काफ़ी परेशान है कि क्या सोना फिर से महंगा हो सकता है। तो अगर बात करें तो ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि अगर बाजार जानकारों की राय की बात करें तो आने वाले दिनों में सोने की कीमतों में गिरावट का रुख जारी रहने की संभावना है। और अभी सोने की कीमतों में दो से तीन हज़ार रुपये तक की और गिरावट जो है हो सकती है, क्योंकि केंद्र सरकार ने जो पाँच प्रतिशत आयात शुल्क घटाया गया था वो लागू किया जाएगा, जिसके बाद सोने की कीमत पर केवल साढ़े सात प्रतिशत ही जो है आयात शुल्क लगाया जाएगा। तो इससे सोने की कीमतों में काफ़ी गिरावट आने की संभावना बनी हुई है। इसके साथ ही अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मंदी को देखते हुए भी गिरावट आएगी।